नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। bihar की राजनीति की बात करें और अगर यहां हम जातियों की बात न करें तो फिर राजनीति की कहानी अधूरी रह जाती है। और ऐसे में अगर कोई भी कदम यहां राजनीतिक स्तर पर उठे तो उसमें जातीय समीकरणों को भी ध्यान में रखा जाता है। और कुछ कुछ ऐसा ही इन दिनों Anand Mohan की रिहाई के मामले में भी देखने को मिल रहा है। Anand Mohan यानी कि बाहुबली Anand Mohan, राजपूत समाज से आने वाले Anand Mohan और वे Anand Mohan जिन्हें जिलाधिकारी जी कृष्णैया की हत्या के मामले में सजा हुई थी और बाद में लोक अभियोजक की इस हत्या के मामलों में केवल राज्य सरकार के द्वारा यह निर्णय लेना कि वह रिहा होगा या नहीं होगा, उसमें Nitish कुमार ने कानून में परिवर्तन किया और अब Anand Mohan की रिहाई हो चुकी है। तो ऐसे में महत्वपूर्ण है कि आखिर Anand Mohan की जो रिहाई हुई है उससे bihar में क्या जातीय समीकरण साधने की भी कोई कोशिश की जा रही है। यह महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि Anand Mohan जिस राजपूत बिरादरी से आते हैं और Anand Mohan जिस छवि के लिए जाने जाते हैं, इसके लिए आपको वर्ष 1990 के दशक में जाना होगा। वर्ष 1990 का दशक जब bihar में लालू यादव bihar के मुख्यमंत्री बने थे और इतना ही नहीं, उस दौर में मंडल और कमंडल की राजनीति को लेकर के bihar में व्यापक स्तर पर विरोध और हिंसा भी देखने को मिली थी। तो उस समय Anand Mohan एक ऐसे चेहरे के रूप में उभरे थे जो लालू विरोध में खुद को एक युवा नेता के रूप में पेश करने में सफल हुए थे। इतना ही नहीं, राजपूत बिरादरी से आने वाले Anand Mohan को तब सवर्णों का भी बड़े स्तर पर साथ मिला था। और ऐसे में उस दौर में Anand Mohan ने खुद की अपनी राजनीतिक पार्टी भी बनाई और यहाँ तक कि काफी कम उम्र में पहले खुद और बाद में उनकी पत्नी लवली आनंद संसद सदस्य भी हुई। लेकिन फिर जब जी कृष्णैया की हत्या हुई, उस हत्या में इन्हें अदालत ने दोषी ठहराया तो Anand Mohan के जो राजनीति में जो उनके कहें कि सितारे थे वे गर्दिश में चले गए और Anand Mohan की राजनीति में स्थिति यह हो गई कि जिस राष्ट्रीय जनता दल के खिलाफ, जिस लालू यादव के खिलाफ Anand Mohan हुंकार भरते थे, उन्हीं की पार्टी से Anand Mohan के बेटे आज की तारीख में विधायक हैं। और ऐसे में यह जो माना जा रहा है कि Anand Mohan की रिहाई के बाद क्या राजपूत वोटों पर नजर बना करके Nitish कुमार ने कोई ऐसी पहल की है, तो ऐसे में यह महत्वपूर्ण है कि Anand Mohan उस दौर में तो सवर्णों के नेता के तौर पर उभरे थे और राजपूत बिरादरी में उनकी खासी पैठ हुई थी, लेकिन अब जबकि उनके बेटे ही खुद राष्ट्रीय जनता दल के नेता हो चुके हैं, राजद के विधायक हो चुके हैं और जिस लालू यादव के खिलाफ आंदोलन करने के लिए Anand Mohan को जाना जाता था, उनके साथ ही गलबहियां कर करके Anand Mohan और उनके बेटे चल रहे हैं। तो क्या राजपूत वोट अब फिर से Anand Mohan के साथ जुड़ करके और जनता दल यूनाइटेड के साथ जाएगा? यह एक बड़ा प्रश्न चिन्ह है। प्रश्न चिन्ह इतना ही नहीं है, पिछले वर्षों के दौरान bihar में लगातार राजनीति में कई बदलाव देखने को मिले हैं और इन बदलावों के दौर में जो सवर्ण वोट है वह सवर्ण वोट तेजी से भारतीय जनता पार्टी की ओर छिटका है। चाहे हम बात करें राजपूत वोटों की, चाहे हम बात करें भूमिहार वोटों की, ब्राह्मण वोटों की, या फिर सवर्ण समुदाय में आने वाले अन्य जातियों की, उनके वोटों परंपरागत रूप से तेजी से भारतीय जनता पार्टी की ओर शिफ्ट हुए हैं। तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी की ओर जो वोट बैंक शिफ्ट हो चुका है उसमें सेंधमारी करने के लिए अगर जो जनता दल यूनाइटेड और Nitish कुमार की ओर से Anand Mohan की रिहाई के रूप में राजपूतों पर डोरे डालने की बात कही जा रही हो तो इसमें बदले राजनीतिक परिदृश्य में यह सब इतना आसान भी नहीं दिखता है। लेकिन महत्वपूर्ण यह भी होगा कि अगर हम मौजूदा सरकार में ही राजपूतों की और भूमिहारों की स्थिति देखें तो अगर आप याद करें तो महागठबंधन की जब bihar में सरकार बनी तो उस दौर में पहले जो विवाद सामने आया था इस सरकार में वह कार्तिक मास्टर से जुड़ा हुआ विवाद था। जब कार्तिक मास्टर राष्ट्रीय जनता दल के जो नेता हैं उन वो और भूमिहार कम्युनिटी से आते हैं, उनको इस सरकार में कानून मंत्री बनाया गया, लेकिन बाद में उनके खिलाफ जब कुछ मामले सामने आए तो उनसे इस्तीफा भी लेना पड़ गया। और इतना ही नहीं, इसी तरीके से राजपूत बिरादरी से आने वाले सुधाकर सिंह को भी बाद में इस्तीफा देना पड़ा था, क्योंकि उन्होंने Nitish कुमार के खिलाफ ही मोर्चा खोल दिया था और सुधाकर सिंह राजपूत बिरादरी से आते हैं। यानी कि अगस्त 2022 में ये सरकार बनी और ये जो दो सवर्ण समुदाय से आने वाले चेहरे इस सरकार में शामिल हुए थे, उन दोनों चेहरों को बाद में पार्टी इस्तीफा देना पड़ा मंत्री पद से। और अब मौजूदा समय में स्थिति है कि राजपूत हो चाहे भूमिहार हो, इन दोनों का कोई भी प्रतिनिधित्व चेहरा मंत्रिमंडल में राष्ट्रीय जनता दल की ओर से नहीं है। तो ऐसे में यह समुदाय खुद को ठगा हुआ भी महसूस कर रहा है। अब Anand Mohan की रिहाई के बाद ऐसे समुदायों को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए Nitish कुमार के द्वारा जो चाल चलने की बात कही जा रही है, तो उसमें अब महत्वपूर्ण होगा कि क्या जिस प्रकार से हालिया जो ये घटनाएँ हुई, जिसमें कि चाहे सुधाकर सिंह का इस्तीफा हुआ हो, चाहे कार्तिक मास्टर का इस्तीफा हुआ हो, और उससे इन समुदायों का प्रतिनिधित्व सरकार में नहीं रह गया, तो ऐसे में Anand Mohan की गिरफ्तारी क्या इन समुदायों को फिर से उस ओर आकर्षित करने की दिशा में कोई ठोस कदम और कारगर कदम हो सकता है? यह एक बड़ा प्रश्न चिन्ह है। अब देखना महत्वपूर्ण होगा कि Anand Mohan की छवि क्या फिर से वो उस स्थिति में अपने आप को ला पाते हैं जैसे वो 1990 के दशक में थे, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि उस दौर में तो वो लालू के विरोधी हुआ करते थे और अब वो लालू के ही साथी हो चुके हैं। तो अब Anand Mohan कितना इससे राष्ट्रीय जनता दल और जनता दल यूनाइटेड को फायदा दिला पाते हैं, यह एक बड़ा प्रश्न चिन्ह है। और इस प्रश्न चिन्ह को उत्तर में तब्दील करने की पूरी जवाबदेही और जिम्मेदारी Anand Mohan के कंधों पर होगी कि Anand Mohan आगे आने वाले दिनों में क्या रिटर्न गिफ्ट महागठबंधन की सरकार को देते हैं, Nitish कुमार को देते हैं और लालू यादव को देते हैं।